नमस्कार दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम संसदीय समितियां पढ़ेंगे। इससे पहले संसद के बारे में सभी जानकारियां आपने ले ली हैं, सभी लेक्चर आप देख लीजिएगा, सीरियल वाइज आपको पढ़ाया गया है, पूरा कोर्स सरल भाषा में है, कोई भी लेक्चर मिस करने वाला नहीं है। तो आज हम पढ़ेंगे संसद की प्रमुख समितियों के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो टोटल देखिए, हमारे संसद के अंदर जो संसदीय समितियां हैं उनका क्या काम होता है, उन्हें क्यों गठित किया गया, ये सभी प्रश्नों का आंसर आपको मालूम होना चाहिए। सबसे पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि भारत के अंदर संसदीय व्यवस्था अपनाई गई है, ये आपको अब तक मालूम पड़ गया होगा। ठीक है, भारत के अंदर संसदीय व्यवस्था है और संसद को चलाने के लिए संसद का जो कार्य संचालन है वो खुद संसद को ही अधिकार दे दिया गया है। आपने आर्टिकल 118 पढ़ा है। आर्टिकल 118 के तहत संसद को खुद अधिकार दे दिया गया है कि वो अपने हिसाब से संसद को चलाए। तो संसद ने अपने लिए संसदीय समितियों का भी गठन किया गया। ठीक है, संसद ने संसदीय समितियों का गठन इसलिए किया ताकि वो सरकार पर नियंत्रण कर सकें। मतलब सरकार ने कोई भी कार्य किए हों उनकी जांच, उन पर नियंत्रण रखने का काम संसदीय समितियों के द्वारा किया जाता है। और संसदीय समितियों के अंदर केवल और केवल संसद के ही सदस्य शामिल होते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। अर्थात लोकसभा के 545 और राज्यसभा के 245, ये सभी सदस्य जो होते हैं यही केवल हिस्सा बन सकते हैं संसदीय समितियों के, और कोई बाहर का व्यक्ति इस संसदीय समितियों का हिस्सा नहीं बन सकता। तो संसदीय समितियों को दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला है स्थायी समितियां और दूसरा है अस्थायी समितियां। स्थायी समितियां का मतलब ये है कि इनका जो गठन है वो हर वर्ष या जब भी इनका समय होता है समय समय पर गठित की जाती हैं, जबकि अस्थायी समितियों का गठन एक विशेष मौके पर किया जाता है, हमेशा गठन इसका नहीं किया जाता है। अस्थायी समितियां या तदर्थ समितियां भी इन्हें कहा जाता है या एडहॉक कमेटी भी कहा जाता है। जैसे कोई घोटाला सामने आया, उस घोटाले की जांच करने के लिए और, और भी कई विशेष काम करने के लिए अस्थायी समितियों का गठन किया जाता है। फिलहाल ये समझिए कि अस्थायी समितियों का गठन हमेशा नहीं किया जाता है, कि केवल विशेष मौक़ों पर किया जाता है। जैसे किसी घोटाले की जांच करनी है, जैसे आपने बोफोर्स तोप घोटाला सुना होगा और स्टॉक मार्केट जो घोटाला था वो भी आपने सुना होगा। ये जो घोटाले सामने आए थे ये अस्थायी समितियों की जांच के कारण ही आए थे। ठीक है, तो फिलहाल आपको पढ़ना है स्थायी समितियों में। स्थायी समितियों में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है वित्तीय समितियां, जो कि तीन प्रकार की होती हैं: लोक लेखा समिति, प्राकलन समिति और सरकारी उपक्रम समिति या लोक उपक्रम समिति, और इसके बाद विभाग समिति। ये दो समितियां आपको पढ़ना है, यही एग्जाम में पूछी जाती हैं।
ठीक है, इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन संसदीय समितियों में नहीं पूछा गया है अभी तक। तो वित्तीय समितियां आप डिटेल में पढ़ेंगे जिसके तीन प्रकार हैं, और विभाग समितियां आप पढ़ेंगे। बाकी इसके अलावा जांच समितियां होती हैं, सदन समितियां होती हैं, अन्वेषण समितियां होती हैं, सेवा समितियां होती हैं, और इनके कौन-कौन से प्रकार हैं वो भी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। अगर आप पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट जो एग्ज़ाम में पूछे जाने वाले हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो शुरुआत करते हैं वित्तीय समितियों से, लेकिन उससे पहले बता दूं टेलीग्राम पे हमें ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पर हमारा जो पर्सनल ग्रुप है at the rate current affairs by Ravi लिखकर सर्च कर सकते हैं। हमारा चैनल ज्वाइन करने के लिए at the rate Ravi Yadav P C S लिखकर आप सर्च कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, आगे हम बढ़ते हैं कि कौन-कौन सी समितियां हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे वित्तीय समितियों में लोक लेखा समिति, जो कि सबसे महत्वपूर्ण है। लोक लेखा समिति सबसे महत्वपूर्ण है। इसके अलावा प्राकलन समिति भी है। प्राकलन समिति को अनुमान समिति भी कहा जाता है, याद रखिए अनुमान समिति। उसके बाद सरकारी उपक्रम समिति पढ़ेंगे हम। सबसे पहले हमें क्या पढ़ना है, लोक लेखा समिति, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट है, public accounts committee. अब देखिए लोक लेखा समितियों में ये याद रखना है कि लोक लेखा समितियों में टोटल सदस्य कितने होते हैं, बाईस सदस्य। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि लोक लेखा समिति जो कि वित्तीय समितियों का ही प्रकार है, इसके अंदर टोटल सदस्यों की संख्या कितनी होती है, तो बाईस सदस्य होते हैं, जिनमें से पंद्रह सदस्य लोकसभा से आते हैं और सात सदस्य राज्यसभा से चुने जाते हैं, याद रखिएगा। और कोई भी, याद रखिए, कोई भी मंत्री इस समिति का सदस्य नहीं होता है। जैसे मंत्री परिषद के जो मंत्री हैं, अर्थात जो सरकार हमारी चल रही है उसके जो मंत्री हैं, वो इस समिति के सदस्य नहीं बन सकते। बहुत ही महत्वपूर्ण बात आप याद रखना। और एक और इम्पोर्टेंट आपको बात बताऊं कि इस लोक लेखा समिति के जो अध्यक्ष होते हैं वो आपको मालूम है कौन होते हैं, विपक्षी दल के नेता होते हैं। ठीक है, विपक्षी दल के किसी सदस्य को इस समिति का अध्यक्ष बनाया जाता है। वर्तमान में आप पूछेंगे कौन है, तो अधीर रंजन चौधरी, जो कि कांग्रेस से बिलोंग करते हैं, अधीर रंजन चौधरी इस समिति के वर्तमान में अध्यक्ष हैं। और इसका कार्यकाल एक वर्ष का होता है। लोक लेखा समिति का कार्यकाल एक वर्ष का होता है। हर वर्ष नई लोक लेखा समिति का गठन किया जाता है, इस बात का आपको ख्याल रखना पड़ेगा। ठीक है, और याद रखिए इनका कार्य, अब बात आती है इनका कार्य क्या होता है। ठीक है, कार्य क्या होता है लोक लेखा समिति का, आपको कैग पढ़ना है, आगे आप पढ़ेंगे। नाम क्या है कैग का, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जब आप पढ़ेंगे तो मोटे तौर पर मैं आपको बता दूं उनका काम क्या होता है। तो सरकार जितने भी खर्चे करती है और जो हम सरकारी कंपनियां हैं वो उनके जो भी खर्चे होते हैं, जहां भी पैसे व्यय करते हैं या कुछ भी काम करते हैं, तो पैसों से रिलेटेड जो खर्च होते हैं उनका पूरा हिसाब किताब रखना कैग का काम होता है। अर्थात नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का काम क्या होता है? सरकार के द्वारा जितने भी खर्चे किए जाते हैं, चाहे वो फिजूल खर्चे हों, चाहे वो किसी योजना के तहत खर्चे हों, उनका पूरा हिसाब किताब रखना कैग का काम होता है। ये मोटे तौर पर बताया, आगे जब पढ़ेंगे डिटेल में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक तब आपको और भी समझ में आएगा इनके काम क्या होते हैं। ठीक है, फिलहाल मोटे तौर पर ये जानिए सरकार के जितने भी खर्चे होते हैं, जो भी वो पैसों से रिलेटेड काम करते हैं, वो कैग उस पर निगरानी रखती है। इसके अलावा जो सरकारी कंपनियां हैं जैसे B S N L, N T P C, इनमें भी जो खर्च होते हैं, जो भी इनका लेखा जोखा होता है, ये सब काम कौन करते हैं? कैग वाले ही करते हैं। ठीक है, तो अभी हमने बताया कि कैग का काम एक ये है कि सरकार के द्वारा जो भी खर्चे होते हैं उनका हिसाब किताब रखना। जो हिसाब किताब वो करेंगे, जो अपनी रिपोर्ट बनाते हैं वो, तो किसको सौंपते हैं आपको मालूम है? किसको सौंपते हैं? राष्ट्रपति को सौंपते हैं। तो राष्ट्रपति संसद में उसे रखवाते हैं, संसद के सदन में रखवाते हैं, सदन के पटल में रखवाते हैं। उसके बाद उस रिपोर्ट की जांच करना लोक लेखा समिति का काम होता है। समझ में आया कि नहीं? अब देखिए कितनी अच्छी बात है हमारे संविधान के अंदर। कैग का काम क्या है? सरकार के जो खर्चे हैं, जो भी काम कर रही है पैसे से रिलेटेड, वो पूरा लेखा जोखा कैग कर रही है। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जो अधिकारी वो करते हैं, वो अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को देते हैं और राष्ट्रपति संसद में रखवाते हैं, और संसद में रखवाने के बाद लोक लेखा जो समिति है वो उसकी फिर से जांच करती है। जब ये जांच करते हैं ना, तो कुछ भी सहायता लेनी होती है तो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को बुलाकर उसमें सहायता ली जा सकती है। तो देखिए इसी कारण से तो लोक लेखा समिति के जो अध्यक्ष होते हैं वो विपक्षी दल के नेता हैं, ताकि सरकार अगर कोई घोटाला कर भी रही है तो वो सबके सामने आ जाए, देश के सामने आ जाए। तो कितनी अच्छी बात, देखिए कितनी बढ़िया व्यवस्था की गई है। समझ पा रहे हैं? होप आपको ये समझ में आ गया होगा। ठीक है, सबसे पुरानी समिति लोक लेखा समिति ही है। उसके बाद बात करेंगे प्राकलन समिति। प्राकलन समिति से पहले उपक्रम समिति हम पढ़ लेते हैं। उपक्रम समिति बोला जाए या सरकारी उपक्रम समिति बोला जाए, सही है। The committee on public undertaking, मतलब सबसे पहले ये याद रखिए इस समिति का जो गठन है उन्नीस सौ चौंसठ में हुआ था। ठीक है, इस समिति का गठन होना उन्नीस सौ चौंसठ में शुरू हुआ था। इनका कार्यकाल भी एक वर्ष का होता है और इनके अंदर भी जो सदस्यों की संख्या बाईस ही होती है। ठीक है, और पंद्रह सदस्य लोकसभा से और सात सदस्य राज्यसभा से होते हैं। अब इस समिति के अंदर भी कोई भी मंत्री सदस्य नहीं रह सकता। अब इनका कार्य क्या होता है? देखिए, कैग ने क्या क्या काम किया था आपको मालूम है? एक तो सरकार के जो खर्चे हैं वो पूरा लेखा जोखा किया था, और जो सरकारी कंपनियां हैं, सरकारी कंपनियां जैसे B S N L, N T P C, H P L और O N G C, SAIL, भेल, आई ओ सी एल और बी पी सी एल और पावर ग्रिड, जो सरकारी कंपनियां हैं, इनका जो हिसाब किताब वो भी कैग ही रखती हैं। और कैग अपनी रिपोर्ट जब राष्ट्रपति के द्वारा संसद में प्रस्तुत करवाते हैं तो इनकी जांच करना लोक उपक्रम समिति का काम होता है। तो आप समझ गए होंगे लोक लेखा समिति का काम होता है क्या, सरकारी जो खर्चे हुए हैं, जो सरकार ने पैसे खर्च किए हैं उनकी जांच करना, अर्थात जो सरकारी खर्चे हुए हैं वो जांच तो कैग ने किया, अर्थात लेखा जोखा कैग ने किया है, और कैग ने अपनी रिपोर्ट संसद में पेश करवाई है, और संसद में जांच करना किसका काम है, लोक लेखा समिति का। और उसी रिपोर्ट में जो सरकारी कंपनियों के भी हिसाब किताब होते हैं और इसकी जांच कौन करते हैं, उपक्रम समिति करती है, सरकारी उपक्रम या लोक उपक्रम समिति करती है। होप आपको समझ में आ गया होगा ये। उसके बाद बात करते हैं प्राकलन समिति। प्राकलन समिति को अनुमान समिति भी कहा जाता है, ठीक है। इस समिति के अंदर कुल तीस सदस्य होते हैं और सभी के सभी सदस्य लोकसभा में चुने जाते हैं। याद रखिए, प्राकलन समिति या अनुमान समिति, इंग्लिश में कहें एस्टिमेट कमेटी, इस कमेटी के अंदर तीस सदस्य होते हैं। कुल कितने सदस्य होते हैं, तीस सदस्य होते हैं और सभी के सभी लोकसभा से चुने जाते हैं। इनका कार्यकाल भी एक वर्ष का होता है और जो इनका अध्यक्ष होता है वो इन तीस सदस्यों में से चुना जाता है। इतनी बात आपको याद रखनी है। अब इनका काम क्या होता है, अनुमान समिति का काम क्या होता है। देखिए, अभी बजट पेश हुआ, अभी वित्त मंत्री के द्वारा लोकसभा में बजट पेश हुआ। आप देखेंगे कि बजट पेश होने के बाद कुछ दिनों की छुट्टी दी जाती है। बजट जब, जैसे हमारा बजट सत्र चल रहा है, बजट सत्र जब चलता है तो उसमें पहले क्या होता है, लोकसभा में वित्त मंत्री के द्वारा बजट पेश किया जाता है। उसके बाद कुछ छुट्टी बीच में दी जाती है, पंद्रह बीस दिन का गैप दिया जाता है। उस गैप के अंदर इनको काम दिया जाता है। एस्टिमेट कम जो हमारी समिति है, जो प्राकलन समिति या अनुमान समिति, इनको काम दिया जाता है कि वो बजट के सभी पहलुओं की जांच करें, अर्थात बजट के सभी भागों की जांच करें, जैसे कृषि के लिए कितने पैसे आवंटित किए हैं या शिक्षा के लिए क्या मतलब वो किया गया है, शिक्षा के लिए कितने पैसे दिए गए हैं या किसी और क्षेत्र में क्या व्यवस्था की गई है, क्या वो अनुमान सही लगाया गया है सरकार के द्वारा, इसकी जांच ये तीस सदस्य करते हैं, अर्थात प्राकलन समिति करती है। लेकिन इसमें गलती ये है, इस, इसकी कमी ये है कि ये अपनी रिपोर्ट छः सात महीने बाद पेश करते हैं। तो छः सात महीने बाद पेश करने से ये नुकसान होता है कि जो अब बजट पेश किया गया है इसके बारे में जो सुधार करने हो वो सुधार नहीं हो पाते। लेकिन इस रिपोर्ट का जो इन, ये जो रिपोर्ट पेश करेगी समिति, इस रिपोर्ट का अगली बार जो बजट आएगा उसमें उसका यूज़ हो सकता है। ठीक है, तो ये है इनका काम मेन। तो आप कहेंगे इनका कोई फ़ायदा नहीं, इनका फ़ायदा है। अगला जो बजट पेश होगा तो उस बजट में इसकी रिपोर्ट देखी जाएगी कि हाँ, अब सरकार सावधान हो जाएगी कि हाँ पिछले बजट में ये गलतियाँ हुई थी, क्योंकि पिछले बजट की जब जांच की थी प्राकलन समिति ने तो ये ये कमियाँ पाई गई थी, तो अगले बजट में सुधार के लिए वो अच्छे कदम उठाए जा सकते हैं। ठीक है, तो प्राकलन समिति का ये काम है। होप आपको प्राकलन समिति अच्छे से समझ में आ गया होगा। मतलब इनका काम यही है कि जो भी अनुमान, क्योंकि आप जानते हैं बजट में अनुमान ही लगाया जाता है कि इस क्षेत्र में इतने पैसे, उस क्षेत्र में उतने पैसे, तो वो क्या अनुमान जो है वो वास्तविकता के निकट है कि नहीं, हकीकत में जैसे कृषि के लिए इतने पैसे दिए गए हैं तो क्या कृषि के लिए इतने पैसे दिए जाने चाहिए कि और दिए जाने चाहिए। ठीक है, तो ये थी वित्तीय समितियाँ। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। लोक लेखा समिति में 22 सदस्य, लोक उपक्रम समिति में 22 सदस्य और दोनों में 15 सदस्य लोकसभा से, 7 सदस्य राज्यसभा से। लेकिन प्राकलन समिति में 30 सदस्य होते हैं और तीसों के 30 लोकसभा से होते हैं। ठीक है, और इनका काम मेन क्या है, बजट के अनुमानों की जांच करना। लेकिन ये अपनी रिपोर्ट 5-6 महीने बाद पेश करते हैं, 6 महीने से ज़्यादा भी हो जाता है। तो इसी कारण जो जिस बजट की ये जांच कर रहे थे उस बजट के लिए कोई लाभ तो नहीं होता इस रिपोर्ट का, लेकिन अगला जो बजट आएगा उसके लिए बहुत लाभ हो जाता है। उसके बाद पढ़ेंगे विभागीय समितियाँ। विभाग समितियाँ बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। वर्तमान में आपसे पूछा जाएगा कितनी विभागीय समितियाँ हैं, तो 24 विभागीय समितियाँ हैं, 24। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, 24 विभागीय समितियाँ हैं, जिसमें 16 समितियाँ लोकसभा की हैं और बाकी जो समितियाँ हैं, 8 समितियाँ वो कहाँ की हैं, राज्यसभा से बिलोंग करती हैं। ठीक है, 24 समितियों में जो 16 समितियां हैं वो लोकसभा की हैं और 8 समितियां राज्यसभा की हैं। लेकिन ये भी बात याद रखिए, इस 24 की 24 समितियों में कुल सदस्यों की संख्या 31 होती है। कितनी होती है? 31 संख्या होती है। और इन 31 संख्या में से 21 सदस्य लोकसभा के होते हैं और 10 सभा, 10 सदस्य राज्यसभा के होते हैं। देखिए थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है इसमें। टोटल 24 विभागीय समितियां होती हैं। इन 24 विभागीय समितियों में 16 विभागीय समितियां लोकसभा की हैं और 8 विभागीय समितियां राज्यसभा की हैं। लेकिन 24 की 24 विभागीय समितियों में टोटल सदस्यों की संख्या 31 होती है और इन 31 संख्या में 21 लोकसभा से और 10 राज्यसभा से। चाहे वो राज्यसभा की विभागीय समिति हो, चाहे वो लोकसभा की विभागीय समितियां हों, लेकिन उसमें सदस्यों की संख्या 31 ही होती है और सभी के सभी में जो संख्या है 21 लोकसभा की और 10 राज्यसभा की, इस बात का ख्याल रखिए। ऐसा नहीं कि जो राज्यसभा की विभागीय समितियां हैं वहाँ राज्यसभा के सदस्यों की संख्या ज़्यादा होगी, ऐसा नहीं है, इस बात का याद रखिए, ठीक है। अब आप पूछेंगे विभागीय समितियों का गठन क्यों हुआ। अभी आपने अनुमान समिति पढ़ा और आपने देखा अनुमान समिति का जो काम था वो क्या था, सरकार के द्वारा जो बजट रखा गया है उस बजट में जो सभी विभाग हैं उनमें जो धन खर्च किया जा रहा है उनकी जांच करना। लेकिन ये अपनी जांच जो करते हैं रिपोर्ट पाँच छः महीने बाद देते हैं। इसी कारण से विभागीय समितियों का गठन किया गया और ये जल्दी जल्दी अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करते हैं। ये भी वही काम करते हैं लेकिन अपने अपने विभाग की जांच करते हैं, क्योंकि इतनी विभागीय समितियां हैं तो जैसे कृषि विभाग का अलग समिति होगी, ठीक है, और शिक्षा विभाग की अलग समिति होगी, वो फटाफट जांच करते हैं इसकी। अभी आपको बताया बजट पेश करने के बाद पंद्रह बीस दिन की छुट्टी है तो पंद्रह बीस दिनों के अंदर ये अपना काम कर देते हैं, ठीक है। और कुछ अगर सुधार उधार करना होता है ये अपनी रिपोर्ट में देते हैं, उसके बाद सुधार हो जाता है। और आपको समझ में आ गया होगा जो बजट सत्र है, अभी आप देखेंगे भी बजट सत्र दो भागों में चलता है। एक बार तो बजट पेश कर दिया गया, उसके बाद छुट्टियां हो जाएंगी, फिर से सत्र वो शुरुआत होगा और सबसे लंबा सत्र बजट सत्र ही होता है। वो छुट्टियों का मेन उद्देश्य यही होता है, जो भी जो सत्र इस मतलब बजट पेश किया गया है उसके सभी विभागों की सभी भागों की जांच करना इस छुट्टी का उद्देश्य होता है। और कौन करती है? ये विभागीय समितियां, जो 24 के 24 विभागीय समितियां हैं ये करती हैं। हर समिति में 31 सदस्य होते हैं और 21 सदस्य लोकसभा से, 10 सदस्य राज्यसभा से, ठीक है। इस बात का आप ख्याल रखिएगा। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही। संसदीय समितियां कंप्लीट हो गया तो संसद का चैप्टर अब होता है समाप्त। इसके बाद हम पढ़ेंगे नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट आप पढ़ेंगे। लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सकें। स्क्रीन पर चार लेक्चर आएंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण लेक्चर हैं, जरूर देखिएगा। नमस्कार।